हेलो एवरीवन, जय हिंद, नमस्कार, welcome you all to mission competition. आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले आप सभी को राधे राधे, जय श्री राम। आ, सबसे पहले अगर आप लोगों को बैकग्राउंड नॉइज़ ज़्यादा आ रहा होगा उसके लिए माफ़ी चाहेंगे, क्योंकि हमारे तरफ हो रही है बहुत तेज़ बारिश, ठीक है। तो कमेंट करके बताइए भाई, अभी इस समय जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं किन किन के यहाँ बहुत ज़बरदस्त बारिश हो रही है। बात करते हैं बिहार विधान परिषद की, ठीक है। बिहार विधान परिषद के अंदर में सहायक परीक्षा पदाधिकारी, डाटा एंट्री ऑपरेटर और स्टेनोग्राफर यानी आशुलिपिक की बहालियाँ हुई थी और ये काफ़ी लंबे समय से जो है पेंडिंग है, फॉर्म भरा और आ चुका है और अब एग्ज़ाम का सभी वेट कर रहे हैं। अब देखिए, एक क्वेश्चन जो है बार बार घूम के आ रहा है कि क्या भर्ती फिर से ली जाएगी। अब ये भर्ती फिर से ली जाएगी, ये वाला मैटरवा कहाँ से स्टार्ट होता है? तो देखिए, B S P H C L में एक पेपर में न्यूज़ आ गया था कि उसका रीओपन होने वाला भर्ती क्यों रीओपन होने वाला है। तो जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है और जो 65 परसेंट वाला जो रिजर्वेशन है, उस वजह से ही सब रीओपन का मामला हो रहा है। तो क्या इसमें भी रीओपन होगा, सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। Exam Callender जो है आया हुआ है और आया हुआ था, उसके ऊपर भी डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। तो वीडियो पे अगर पहली बार आए हैं, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने मित्रों में। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा औपबंधिक परीक्षा कार्यक्रम यहाँ पे दिख रहा होगा बिहार विधान परिषद का, ठीक है। अब ये जो परीक्षा कार्यक्रम है, मैं आपको पहले बता दूं, ये ऑलरेडी निकला हुआ था, ठीक है। ये ऑलरेडी निकला हुआ था परीक्षा कार्यक्रम, यानी ये जो एग्जामिनेशन कैलेंडर निकला हुआ था। इसमें देखिएगा सहायक परीक्षा का पदाधिकारी यानी कि एएसओ का यहाँ पे आपको डेट भी यहाँ पे बजाबते बता दिया गया हुआ है, चौदह चार यानी कि चौदह अप्रैल के बाद, चौदह अप्रैल को जो है एग्जामिनेशन मॉर्निंग शिफ्ट में प्रारंभिक परीक्षा, और यहाँ हिंदी टंकन और अंग्रेजी टंकन का परीक्षा, एमएस वर्ड प्रोसेसिंग जांच जो है ये पाँच पाँच यानी पाँच मई को लिया जाएगा। मुख्य परीक्षा जो है वर्णनात्मक होगा यानी डिस्क्रिप्टिव होगा, ये उन्नीस मई को लिया जाएगा। ये एएसओ का निकाल दिया गया। डाटा एंट्री का आया हुआ था परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा ये चौदह चार दो हज़ार चौबीस को आफ्टरनून शिफ्ट में होगा, और टाइपिंग वगैरह का जो टेस्ट है ये पंद्रह पाँच मई को होगा। और यहाँ पे स्टेनोग्राफर आशुलिपिक का यहाँ पे आया हुआ था परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा फल ये जो है, माफ़ करिए, प्रारंभिक परीक्षा चौदह अप्रैल को, और यहाँ सेम आशुलिपिक की जो परीक्षा है पंद्रह को, पाँच को ली जाएगी। अब जो देखिए ये जो एग्जामिनेशन कैलेंडर है ये आया हुआ था, लेकिन इसको कर दिया गया कैंसिल, ठीक है, कैंसिल कर दिया गया। अच्छा, ये कैंसिल करने का उस समय जो मेन रीज़न था, देखिए आचार संहिता चल रही थी, ठीक है, आचार संहिता चल रही थी, आप सभी को मालूम होगा उस समय में आचार संहिता चल रही थी। रिज़ल्ट आया था आपको जो है आ, मई के महीने में रिज़ल्ट आया था और आचार संहिता चल रही थी।
अप्रैल में, तो परीक्षाएँ नहीं ली गई। पहले शेड्यूल निकाल दिया गया, लेकिन जब आयोग देखा, ठीक है, बिहार विधान परिषद आयोग ने देखा कि वो असमर्थ हैं परीक्षा लेने में, क्योंकि उस समय सारे जो सरकारी स्टाफ है, स्कूल कर्मचारी हैं, वो सब इलेक्शन ड्यूटी में थे, तो उन लोगों ने इस चीज़ को कैंसिल कर दिया, ठीक है। ये एग्जामिनेशन कैलेंडर आपका कैंसिल कर दिया गया। अब न्यू कैलेंडर आ रहा है, कब आ रहा है इस पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जो इसकी भर्ती आई थी एक बार हम उस पर आपका थोड़ा सा नज़र लेके जाना चाहेंगे। तो देखिएगा, ये वाला भर्ती आया हुआ था आपको, ऑनलाइन आवेदन इसकी स्टार्ट हो गई थी बारह तीन दो हज़ार चौबीस से, और परीक्षा शुल्क भुगतान ये बारह तीन से स्टार्ट हो गया था। लास्ट डेट जो था ये बारह दो चार था, यानी दो अप्रैल को, और परीक्षा शुल्क भरने का लास्ट डेट जो है वहीं दो था। अब यहाँ पे एक चीज़ समझिएगा, यहाँ पे देख लीजिए आप लोग, ये फॉर्म फिल होने का डेट है, यानी कि लास्ट डेट देखिए दो अप्रैल दिया जा रहा है। एग्जाम डेट कब दिया था, एग्जाम डेट देखिएगा, एग्जाम डेट आपका दे दिया चौदह तारीख, मतलब दो अप्रैल को सीधा क्या बोला, फॉर्म फिल हो गए कंप्लीट करो और चौदह से तुम्हारा परीक्षा शुरू। यहाँ से एक चीज़ आप समझ सकते हैं कि देखिए आपको समय इसमें बिल्कुल भी नहीं दिया जाएगा। मैंने आपके सामने सब कुछ क्लियर कर दिया, ठीक है, सब कुछ आपके सामने क्लियर कर दिया। यहाँ पे देखिए टोटल पोस्ट की अगर हम बात कर लें, यहाँ पे टोटल पोस्ट था तो टोटल पदों की यहाँ पे जो हम बात कर लें, देखिए पदनाम यहाँ पे सहायक प्रशाखा पदाधिकारी का यहाँ पे टोटल मिला के जो है नाइनटीन पोस्ट थे यहाँ पे कुल मिला के, ठीक है। उसके बाद डाटा एंट्री ऑपरेटर के पाँच थे और यहाँ पे आंसू लिपिक के दो थे। ओवरऑल मिला के अगर हम बात कर लें तो 26 के आसपास, 26-27 पद इसमें ओवरऑल दिए गए थे, ठीक है ना। 26-27 पदों पे ये बहाली आई थी, विज्ञापन आई थी, और आप बहुत से छात्रों ने इसको भरा था और आप लोग बार-बार ये सवाल भी उठा रहे थे कि भाई ये कब आ सकता है, परीक्षा इसका कब होगा, कब होगा। तो यहाँ पे आपके साथ मैं एक चीज़ शेयर कर दूँ, देखिएगा जो असल मुद्दा जो फंस गया था उस समय, तो पहले चल रहा था आचार संहिता, आचार संहिता की वजह से बहुत डिले हुआ, ठीक है, इलेक्शन को लेके, तो उस समय तो सारे एग्ज़ाम और नोटिफिकेशन वैसे ही बंद था, आ नहीं सकता था। अब जो मामला फंस गया है 65 परसेंट वाला रिजर्वेशन में फंस गया है। हाई कोर्ट पहले कैंसिल किया, अब सुप्रीम कोर्ट उसको कैंसिल कर दिया, बोला हम सुनवाई करेंगे, दस सितंबर सुनवाई होगी। इसमें जो है आप लोगों को मालूम होगा, दो दिन पहले एक वीडियो हम बनाए थे जिसमें बिहार गवर्नमेंट ने साफ-साफ ये क्लियर किया है, ठीक है, एक न्यूज़ में भी न्यूज़ एटीन बिहार झारखंड का ये ऑफिशियल अपडेट न्यूज़ हम आपको दिखाए थे, उसमें क्लियरली मेंशन था कि देखिए गवर्नमेंट ने बोला है कि देखिए पचास परसेंट आरक्ष, पचास परसेंट रिजर्वेशन जो पहले से चला रहा था उसी के ऊपर में न्यू रोस्टर वगैरह निकाला जाएगा। और इसके ऊपर अपडेट आपको देखिएगा मंडे को जो है हंड्रेड परसेंट आ जाना है इसके ऊपर में अपडेट, ठीक है। सामान्य प्रशासन विभाग से नोटिस आ जाएगा और नोटिस आते ही न्यू Exam Callender जो है आपका बीस तक, ध्यान रखिएगा 20 अगस्त तक रिलीज़ कर दिया जाएगा, पहला चीज़। दूसरा चीज़ इसमें ध्यान रखिएगा, इसमें चांस आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। अगर Exam Callender आ गया 20 अगस्त को तो एक बात का ध्यान रखिएगा, Exam Callender बाबू आते ही आपका जो है सितंबर के महीने में परीक्षा ले लेगा। सितंबर के फर्स्ट वीक में ही हो सकता है एग्जाम डेट दे, क्योंकि इसमें बिल्कुल ही समय आपको देगा नहीं। Exam Callender आया, हो सकता है 10 दिन के बाद परीक्षा का डेट रहेगा उसमें, ठीक है। तो इसलिए आप लोग केवल तैयारी करते रहिए और लगे रहिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट है तैयारी करते रहिए, तैयारी में कोई कोताही कोई कमी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इस वीडियो से जुड़े किसी भी भाग में आपको कोई भी आपत्ति हो, किसी भी जानकारी से आपको कोई अगर दिक्कत हो, कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो को अपने दोस्तों मित्रों में जरूर शेयर करिए। चैनल पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जय हिंद।